बोलो श्री Prannath प्यारे की जय। जो दुख तुम ही बिछुरे मोहे लागो जो तासो प्यार, एता सुख तेरे विरह में तो कौन सुख होसी विहार, तो कौन सुख होसी विहार। राग श्रीधना काफी। सनमंध मूल को मैं तो पाऊं पल छोड़ियो न जाए। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्राणाधार सुंदर साथ जी। आज जैसा कि पहले से निश्चित किया गया था, एक से सात सितंबर तक श्री Prannath-Jyanpeeth का वार्षिकोत्सव होना था, लेकिन कोरोना के चलते पहले की तरह कार्यक्रम का आयोजन हो पाना तो संभव नहीं हुआ। लेकिन हम सब ने ये विचार विमर्श किया कि आज इंटरनेट लगभग प्रत्येक व्यक्ति के पास उपलब्ध है, तो सुंदर साथ घरों में बैठ कर के भी जो यहाँ नहीं आ पा रहे हैं, सभी अपने अपने घरों में रहते हुए चर्चा का आनंद ले सकें। इसलिए ये निश्चय किया गया कि जूम और यूट्यूब के माध्यम से हम उन्हीं दिनों में अर्थात एक से सात सितंबर तक लगातार चर्चा का और वाणी गायन का कार्यक्रम रखें। आशा है आप सब सुंदर साथ इस बात से प्रसन्न होंगे कि चर्चा का लाभ मिल रहा है। और चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले मैं सबसे ये प्रार्थना करूंगा, क्योंकि हो सकता है बहुत सारे सुंदर साथ के पास ये सूचना नहीं पहुंची होगी अब तक, तो वो भी चर्चा के आनंद से, वाणी गायन के आनंद से वंचित ना रहें। इसलिए मैं सबसे ये आग्रह करूंगा कि आपके आसपास जो सुंदर साथ हैं उन उन्हें बताएं। अगर अभी नहीं बता सकते तो आज की चर्चा का लिंक उनको शेयर कर दें और सबको ये सूचित कर दें कि अगले और छः दिनों तक, आज के अतिरिक्त छः और दिनों तक Prannath-Jyanpeeth के यूट्यूब चैनल के माध्यम से और जूम के माध्यम से ये चर्चा चलने वाली है। तो इस लिंक को और इस सूचना को अधिक से अधिक, ज़्यादा से ज़्यादा सुंदर साथ में शेयर करें। अब हम आज की चर्चा को शुरू करते हैं।
हमने थोड़ी देर पहले स्वामी जी के मुखारविंद से इसी कलश ग्रंथ के सातवें प्रकरण को सुना, जिसमें इश्क की वास्तविकता बताई गई थी, उसकी महिमा को बताया गया था कि इश्क का अथवा प्रेम का क्या महत्व है। इस पूरे प्रकरण में जिसकी पहली चौपाई थी इश्क बड़ा रे सबन में ना कोई इश्क समान, शुरू से लेकर के आखिर तक ये बताया गया है कि इश्क की महिमा क्या है। इश्क सबसे बड़ा है, इश्क बड़ा रे सबन में। फिर कहते हैं चौदह तबक हिसाब में हिसाब निरंजन शून्य, न्यारा इश्क हिसाब थे <clears throat> जिन देखा पियो वतन। तो चौदह लोकों में सबसे बड़ा इश्क को बताया, प्रेम को बताया। अब आगे अगले प्रकरण में, चूंकि इस प्रकरण की पहली चौपाई है सनमंध मूल को मैं तो पाँव पल छोड़ियो न जाए, क्योंकि प्रश्न ये होता है सामान्य रूप में जो कोई भी व्यक्ति पहली बार सिर्फ इस प्रकरण को सुनेगा, इश्क की महिमा को, प्रेम की महिमा को, महत्ता को सुनेगा, तो ये प्रश्न होना स्वाभाविक है कि चलिए प्रेम की तो महिमा है, लेकिन प्रेम किससे करें? इस संसार में माता अपने संतान से, पुत्र पुत्री कोई भी हो, अपनी संतान से प्रेम करती है, पति पत्नी से प्रेम करता है, पत्नी पति से प्रेम करती है, गुरु और शिष्य के बीच में भी स्नेह का एक संबंध होता है, बोलचाल की भाषा में उसे भी प्रेम ही कहा जाता है। दो मित्र के बीच में जो स्नेह होता है उसको भी प्रेम कहा जाता है। फिर इस संसार में प्रेमी और प्रेमास्पद, जिसको आशिक और मासूक कहा जाता है, उनके बीच में भी जो संबंध होता है उसको भी प्रेम की संज्ञा दी जाती है। सुंदर साथ के मन में ये प्रश्न हो सकता है, अभी मैं ये ऐसा कह रहा हूँ लेकिन ऐसा कहते कहते भी शंका हो सकती है कि इस प्रकरण में तो प्रेम की बात नहीं की है, प्रकरण की पहली चौपाई है संबंध मूल को, फिर प्रेम के विभिन्न प्रकार में कहाँ से चले गए, उस इस बीच में क्या संबंध है उसको मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि क्या संबंध है इन दोनों प्रकरणों के बीच में। तो पति पत्नी के बीच का जो स्नेह है, प्रेम है, माता और माता पिता तथा उनके संतान के बीच में जो संबंध है, मित्रों के बीच में जो संबंध है, गुरु शिष्य के बीच में जो स्नेह का संबंध है तथा इस संसार के प्रेमी प्रेमिकाओं के अथवा प्रेमी प्रेमास्पद के बीच में जो संबंध है, सब में प्रेम तो है, लेकिन वो अलग प्रकार का Prem है। अब ये शंका हो सकती है कि Prem तो Prem होता है, प्रकार उसके क्या होते हैं। Prem के चार प्रकार बताए गए हैं, चार स्तर। सबसे पहले लोग बोलचाल में जिसको Prem समझते हैं उसकी परिभाषा अगर जाने तो इस संसार में क्या होता है कि एक लड़का और लड़की एक दूसरे को देख करके, उसके बाह्य शरीर की सुंदरता को देखकर, उसकी बोलचाल को देख करके, अथवा उसकी किसी कला को देख करके, उसके धन संपत्ति को देख करके जो एक लौकिक आकर्षण होता है, जो कि क्षणिक होता है, लोग उसको भी Prem समझते हैं। और बोलचाल में क्या कहते हैं कि इसका उसके साथ में Prem संबंध चल रहा है, अंग्रेजी में कहें तो अफेयर चल रहा है, जबकि ये Prem नहीं है, ये सिर्फ आसक्ति है, जो कि जिसको देख करके ये आसक्ति की शुरुआत हुई थी, अगर उस गुण का ह्रास होने लग जाएगा तो उस आसक्ति का, उस संबंध का भी ह्रास होने लग जाएगा। जैसे एक राजा था, वह आखेट के लिए, शिकार के लिए गया हुआ था। वहां पर एक साध्वी थी, किशोरी साध्वी थी। उसे देख करके राजा के मन में तो विकार आया, लेकिन लोग खुद के विकार को विकार नहीं कहते, कहते हैं कि हम उससे Prem करते हैं, जो कि आसक्ति होती है। उसने जाकर के प्रस्ताव रखा कि मैं तुमसे विवाह करना चाहता हूँ, लेकिन वह तो साध्वी थी और उनको पता था कि ये सिर्फ मेरे इस बाह्य शरीर को देख करके आकर्षित हुआ है। उन्होंने कहा कि अच्छा ठीक है, आप अगर मुझसे सच्चा Prem करते हैं तो आप पंद्रह दिन के बाद आइएगा, तब मैं आपको अपना निर्णय दूंगी। पंद्रह दिन के बाद राजा आया। राजा जब आया तो उस साध्वी की कुटिया के बाहर एक उस साध्वी की सहेली प्रतीक्षा कर रही थी। राजा ने जाकर के पूछा कि वो लड़की कहाँ है जिससे मैं पंद्रह दिन पहले मिला था, शादी करना चाहता था। तो उस सहेली ने कहा कि वो तो अंदर बैठी हैं, आपकी प्रतीक्षा कर रही हैं, आप चलिए। राजा गए अंदर। अंदर जाके जैसे ही देखा, वहाँ एक ऐसा शरीर था जो केवल हड्डियों का ढांचा था।
जो शरीर में जहाँ जहाँ भी मांस था वो सब सूख चुका था और सिर्फ चेहरे में झुर्रियाँ दिख रही थी, आंखें अंदर धसी हुई। शरीर ऐसा हो चुका था, सुंदरता शरीर की ऐसे ख़त्म हो चुकी थी कि उसको देख करके किसी को भी आसक्ति अथवा आकर्षण तो नहीं हो सकता। तो राजा ने कहा कि मैं तो उस साध्वी को ढूंढने आया था जिससे मैं पंद्रह दिन पहले मिला, तुम कौन हो? साध्वी ने कहा वो मैं ही हूँ। राजा ने कहा ऐसा हो ही नहीं सकता, अगर ऐसा है तो फिर तुम्हारी सुंदरता कहाँ चली गई? तो उसने उस सहेली को अंदर बुलाया और संकेत किया, इशारा किया जो कि पहले से निर्धारित था। वो सहेली राजा को लेकर के थोड़ी दूर पर गई। वहाँ पर बहुत सारे छोटे छोटे गड्ढे खोदे हुए थे। उस गड्ढे में दिखाया तो उसमें मलमूत्र भरा हुआ था। फिर राजा को लेकर के वापस आई वो सहेली। तो उस साध्वी ने कहा कि मेरी सुंदरता उस गड्ढे में है। क्योंकि उस साध्वी ने क्या किया था कि उस राजा के जाने के बाद उसने ऐसे दस्त कराने वाली औषधि खा ली थी, जिससे कि उसको दस्त हुई, बार बार जब जाना पड़ा, ठीक होने के लिए औषधि नहीं खाई तो शरीर सूख करके हड्डियों का ढांचा हो गया। इसका तात्पर्य क्या है कि शरीर की जो सुंदरता है वह भी मलमूत्र से ही बना हुआ है, वह भी विकार से ही बना हुआ है। शरीर की जो सुंदरता है विकारों के द्वारा बनी हुई है। तो अब जैसे ही मलमूत्र समाप्त हो गए, अंदर से निरंतर निकलता गया, तो शरीर की सुंदरता खत्म हो गई। अब उस साध्वी ने कहा कि अब भी अगर आप मुझसे प्रेम करते हैं, विवाह करना चाहते हैं तो मैं तैयार हूँ। क्योंकि साध्वी को पता था कि अगर कोई ऐसे शरीर के साथ भी प्रेम कर सकता है तो वह सच्चा प्रेम है, फिर वह आसक्ति नहीं है। लेकिन राजा जो कि केवल सुंदरता से लगाव रखता था, उसने कहा कि नहीं, मुझे तुमसे शादी नहीं करनी। राजा वहाँ से चला गया। ऐसी जो आसक्ति होती है, ये तो मैंने एक उदाहरण दिया, ऐसे अनेकों उदाहरण हैं कि किसी के धन को देख कर के लालच आ जाता है, उसके साथ में विवाह होता है, लेकिन धन तो सीमित है, समाप्त हो गया धन तो वो व्यवहार भी समाप्त हो गया, वो आसक्ति, वो लगाव भी समाप्त हो गया। कला को देख करके अगर कोई आसक्त है तो वो कला भी कुछ समय के बाद पुराना हो जाता है। शुरू शुरू में ही किसी की आवाज़ अच्छी लगती है, लगातार एक ही आवाज़ सुनते रहो, क्योंकि मनुष्य को तो भिन्न भिन्न अलग अलग टेस्ट की, अलग अलग स्वाद की आदत है, तो कुछ समय के बाद में वही फिर बुरा लगने लगता है। वही आवाज़ कभी कोयल की लग रही थी तो वही आवाज़ कुछ समय के बाद में कौवे की आवाज़ लगने लगती है, तो उससे भी आकर्षण खत्म हो जाता है। तो इसका तात्पर्य क्या है कि जो पहला आकर्षण है, आसक्ति है, वह प्रेम नहीं है, लेकिन दुनिया उसको प्रेम समझती है, ये पहला। दूसरा क्या है इसकी चर्चा हम अनेकों बार वैसे कर चुके हैं, लेकिन चूंकि प्रसंग चला है, प्रेम को समझाना है, तो इसी से ही समझाया जा सकता है। तो दूसरा जो प्रेम है उसको कहा गया हिरसी इश्क, जिसमें शरीर का आकर्षण नहीं होता है, शरीर की आसक्ति नहीं होती है, भावनाएं आपस में जुड़ी होती है। जैसा प्रेम शशि पुन्हु हीर रांझा सोनी महिवाल जैसल तोरल इत्यादि में था कि शरीर का आकर्षण नहीं था, उनका प्रेम अंतिम समय तक भी चला, जब तक शरीर रहा तब तक प्रेम रहा। उन्होंने शरीर के आकर्षण को नहीं देखा। लैला और मजनू में जो प्रेम था उसका उदाहरण दिया जाता है कि मजनू अपनी लैला से, अपनी प्रिया, अपनी प्रेमिका से इतना प्रेम करता था। वैसे तो वो काली थे, रात की तरह काली होने की वजह से ही उसको लैला कहा जाता था, फिर भी उसको प्रेम था मजनू को। लेकिन वह प्रेम भी हमेशा तो टिकने वाला नहीं है। कब तक टिकेगा? जब तक शरीर साथ दे रहा है तब तक। मृत्यु के बाद तो उनके नियंत्रण में नहीं है। वैसे तो कहने के लिए लोग बोलचाल में कह देते हैं, भारतीय परंपरा में भी ये कहावत प्रचलित है कि पति और पत्नी सात बार परिक्रमा करते हैं, वह इसलिए करते हैं कि सात जन्मों तक साथ बना रहे। फिर होता क्या है, सात महीने के बाद असलियत साथ में आ जाती है और सात साल तक का भी वो संबंध नहीं चल पाता है। सात जन्मों की तो बात बहुत दूर की है। और कुछ संबंध ऐसे हो सकते हैं, गिने चुने उंगलियों में गिने जा सकते हैं, जो कि पूरे जीवन एक दूसरे के प्रति समर्पित रहते हैं, एक दूसरे के प्रति ईमानदार रहते हैं और प्रेम करते हैं, स्नेह का भाव रखते हैं। लेकिन इस जन्म के बाद उनके नियंत्रण में नहीं है कि अगला जन्म भी एक दूसरे के साथ में ही मिले। हाँ, कर्मों के हिसाब से हो सकता है कि किसी जन्म में मिल भी जाए, लेकिन वो उनके हाथ में नहीं होता है। तो इसलिए ये संबंध भी, ये प्रेम भी सच्चा प्रेम, वास्तविक प्रेम नहीं है। अब जो दो प्रेम बचे हैं, इश्क हकीकी और इश्क मार्फती। तो हकीकत और मारिफत का प्रेम वह है जो आत्मा और परमात्मा के बीच में है। इसको अगर हम ब्रह्मवाणी की भाषा में कहें तो ब्रह्म सृष्टि और राज्य के बीच में जो प्रेम है वह हकीकत और मारिफत का है, सिर्फ अवस्था का फर्क है। हकीकत का प्रेम क्या है कि आत्मा अपने प्रियतम से, अपने परमात्मा से प्रेम करती है कि हे परमात्मा, जैसे कि अभी स्वामी जी के मुखारविंद से हमने सुना कि मैं आपकी हूँ और आप मेरे हैं, ये जो प्रेम है यह प्रेम हकीकत का है। और यही जब आशिक मासुक में डूब जाए, मासुक आशिक में डूब जाए, दोनों एक होने लग जाएं, दोनों में कोई भेद ही ना हो, तो वह मारिफत का प्रेम कहलाता है। मारिफत के प्रेम को व्यक्त नहीं किया जा सकता। अब जो प्रश्न था सुंदर साथ का कि इस संबंध मूल को प्रकरण में इस प्रेम की बात कहाँ से आ गई, अब मैं दोनों के संबंध को दर्शाता हूँ, दोनों प्रकरण के संबंध को। पहले दो जो प्रेम है लौकिक, चाहे वो नफ्सी इश्क हो चाहे हिरसी इश्क हो, उसको तो हम छोड़ देते हैं, अभी उसकी चर्चा नहीं करते, उसको तो सब समझ चुके हैं। अब हकीकत का जो प्रेम है या मारिफत का, वह किसके बीच में है? जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि वह राज्य और ब्रह्म सृष्टि के बीच में है। और वह प्रेम कैसे है, वह प्रेम कैसे आता है? यहाँ पर हम सब सुंदर साथ जितने भी इस चर्चा को सुन रहे हैं, सभी अपने आप को ब्रह्म सृष्टि का दावा तो करते हैं कि हम ब्रह्म सृष्टि हैं। मान लीजिए किसी व्यक्ति ने तीस पैंतीस साल की उम्र में तारतम लिया, चालीस साल की उम्र में तारतम लिया, उसके बाद वह अपने आप को अंगना भाव मान करके, राज्य की अंगना मानकर, ब्रह्म सृष्टि मान करके उन्हें रिझाने लगता है। चूंकि वाणी का कथन है ना जाने इस झुंड में कौन सुहागिन होए तो कौन ब्रह्म सृष्टि है पता नहीं है। चलिए मान लीजिए जितने जितने लोग अभी के इस प्रसंग को समझने के लिए जितने लोग इस चर्चा को सुन रहे हैं सभी अपने आप को ब्रह्म सृष्टि मान रहे हैं। मान लीजिए कि सब ब्रह्म सृष्टि हैं, लेकिन राज्य के साथ प्रेम कब से हुआ? ऐसा तो नहीं है कि जब आपने तारतम्य लिया तब आपके अंदर परमधाम की ब्रह्म सृष्टि ने प्रवेश किया। ब्रह्म सृष्टि की जो सुरता है वह पहले से ही आपके अंदर थी, लेकिन वह हकीकत का प्रेम कब आना शुरू होता है? जब हमने तारतम्य ज्ञान लिया। इस तारतम्य ज्ञान के माध्यम से हमें हमारे और राज्य के बीच में संबंध का पता चला, क्योंकि प्रेम तो भिन्न भिन्न प्रकार के होते हैं ना। तो आत्मा और राज्य के बीच में प्रेम कैसा है, किस प्रकार का है, उसका पता कैसे चला? संबंध के द्वारा। बिना संबंध के तो कोई प्रेम नहीं होता है। बिना संबंध के तो क्या होता है, हम कहते हैं ना एक लौकिक व्यवहार भी नहीं रखते बिना किसी संबंध के। कहते हैं न जान न पहचान मैं तेरा मेहमान। तो बिना किसी संबंध के प्रेम होता ही नहीं है। या तो दो मित्रों के बीच में प्रेम होगा तो वहां भी एक संबंध है मित्रता का। पति पत्नी के बीच में भी वो संबंध है इसलिए प्रेम है। प्रेमी प्रेमिका का संबंध है इसलिए प्रेम है। नहीं तो कोई राह चलते किसी व्यक्ति को प्रेम का इजहार नहीं करता है, उससे उससे प्रेम दर्शाता नहीं है।
जहाँ कोई संबंध स्थापित हुआ उसके बाद ही प्रेम संबंध की शुरुआत होती है। इसलिए इस प्रकरण में कहा गया संबंध मूल को। अब जब मूल के प्रेम की बात की जा रही है तो संबंध भी मूल का ही होगा, और जो मूल का संबंध है वह ऐसा है कि वह तोड़ने से टूटने वाला नहीं है। इस संसार में तो प्रेमी प्रेमिकाओं के बीच में ब्रेकअप हो जाता है, पति पत्नी के बीच में संबंध विच्छेद हो जाते हैं, डिवोर्स हो जाते हैं, लेकिन राज्य और ब्रह्म सृष्टि के बीच जो प्रेम है वह तोड़ने से टूटने वाला नहीं है। राज्य चाहे तो भी ब्रह्म सृष्टियों को छोड़ नहीं सकते, ब्रह्म सृष्टियाँ चाहें तो भी छोड़ नहीं सकती है। हाँ, माया के प्रभाव से जीव जिस जिस जीव के ऊपर बैठी हैं उसके इंद्रियों के प्रभाव से, मन के और चित्त के संस्कारों के प्रभाव से कुछ समय के लिए भूल तो सकती है, लेकिन जैसा कि वाणी ने कहा, पार वतन जो सुहागनी ताकि नेक कहूँ पहचान, जो कदी भूली वतन। अगर वो कुछ समय के लिए भूली भी हैं तो भी नजर तहां निदान, तो भी उसे जागृत करने पर, उसे संबंध की याद दिलाने पर उसे संबंध की पहचान हो जाती है। आज अगर राज्य ब्रह्म सृष्टियों से प्रेम संबंध रख रहे हैं तो वो किस लिए? राज्य ब्रह्म सृष्टियों से प्रेम कर रहे हैं तो वो किस लिए? क्योंकि हमारे साथ राज्य का संबंध है। आज हम सब सुंदर साथ की रहनी अगर देखें तो हमारी रहनी संसार के जीवों से भी बुरी है। जिनको हम माया के जीव कहते हैं, जिनको हम कोरे जीव कहते हैं, उनसे भी बुरी है। गौतम बुद्ध के अंदर जो प्रेम था, जो स्नेह था, जो शांति थी, जो करुणा था, वैसी करुणा, वैसी शांति, वैसा प्रेम तो हमारे अंदर नहीं है। कुमारिल भट्ट अथवा महर्षि दयानंद सरस्वती जी के अंदर जैसा लक्ष्य के प्रति समर्पण था, अपने अभियान के प्रति समर्पण था, वैसा समर्पण तो हम सुंदर साथ के अंदर नहीं है। फिर भी हम अपने आप को महान इसलिए कह पा रहे हैं क्योंकि हम कहते हैं हम तो ब्रह्म सृष्टि हैं और ब्रह्म सृष्टियों का संबंध सीधे राज्य के साथ है। तो उस संबंध के कारण एक रानी चाहे उसके अंदर योग्यता हो या ना हो, ये अलग बात है कि रानी की अपनी जिम्मेदारी है कि वो अपनी योग्यता को बनाए, लेकिन किसी रानी के अंदर योग्यता नहीं भी होती है तो पूरे देश के सबसे योग्य महिला से भी रानी को अधिक सम्मान दिया जाता है। क्यों? क्योंकि उसका संबंध राजा के साथ जुड़ा हुआ है। आज हम सब सुंदर साथ कहलाते तो हैं, हकीकत बहादुर और मारिफत लाल कहलाते हैं, लेकिन हमारी रहनी न होने के बावजूद भी सारा का सारा श्रेय, सारा का सारा लाभ हम इसीलिए ले पा रहे हैं क्योंकि हमारा संबंध राज्य के साथ है। अब एक अंग्रेजी कोई मूवी है, कोई फिल्म है, अभी नाम तो मुझे याद नहीं है, उसका एक डायलॉग है जो बहुत महत्वपूर्ण है। Great power comes great responsibility. महान शक्ति अगर किसी के अंदर होती है तो उसकी जिम्मेदारी भी उतनी ही महान बन जाती है। जिसके पास जितना अधिकार है उसका कर्तव्य भी उतना महान होता है। अब हमने हमें राज्य ने वो अधिकार तो दे दिया इस संबंध के द्वारा, इसके अलावा हमारे अंदर कोई योग्यता नहीं है। तो हमारी ये कर हमारी ये जिम्मेदारी है, हमारा ये कर्तव्य है कि हम अपनी योग्यता को बनाएं। चलिए उस विषय में हम आगे जाते हैं बाद में। अभी जो प्रसंग चल रहा है, जो चौपाई चल रही है, उसको पूरा करते हैं, फिर इस विषय में चर्चा करेंगे। कहते हैं सन्बंध मूल को मैं तो पाँव पल छोड़ियो न जाए। मैं एक पल का चौथा हिस्सा, एक पल में कितना सेकंड होता है? एक सेकंड से भी कम समय लगता है पलक को झपकने में और खोलने में। तो उसका भी चौथा हिस्सा जो होता है, इसका मतलब ये कि न के बराबर समय के लिए भी हमारा संबंध ऐसा है कि मैं उसको मुझ मेरे द्वारा वह छोड़ा नहीं जा रहा है। राज्य भी कहते हैं कि एक बात ऐसी बकामी ने जो हक से भी ना होए। ब्रह्म सृष्टियों को अलग करने का क्यों? क्योंकि जैसे सूर्य से उसकी किरणें अलग नहीं हो सकती, अगर किरणें अलग हो गई तो किरणों का भी कोई महत्व नहीं है और सूर्य का भी कोई महत्व नहीं है। जैसे चंद्रमा से चांदनी को अलग कर दिया जाए तो चांदनी का भी महत्व नहीं रहेगा और चंद्रमा भी चंद्रमा नहीं रह जाएगा। समुद्र से अगर लहरें ही अलग हो गई तो समुद्र सागर सागर नहीं रहेगा, लहरें लहरें नहीं रहेंगी। उदाहरण के लिए आप सागर किनारे जाइए, लहरों के साथ में जो पानी आ रहा है अगर समुद्र से अलग हो गया, वो या तो कुछ समय के बाद में सूख जाएगा या फिर वह कीचड़ ही कहलाएगा, फिर वह समुद्र नहीं कहलाने वाला। समुद्र से लहरें समाप्त हो गई तो सागर सागर नहीं रह जाता है, और लहरें समुद्र से अलग हो जाने के बाद में वो सागर की लहरें नहीं रहती, वह सिर्फ कीचड़ या फिर पानी रह जाती है। इसीलिए हमारा जो संबंध राज्य के साथ है वह अनादि है, अखंड है, अनंत है। इसीलिए कह रहे हैं मैं तो पाँव पल छोड़ियो न जाए। अब हमारी अवस्था तो ऐसी है कि हम छोड़ भी नहीं पा रहे हैं और पकड़ भी नहीं पा रहे हैं। हम माया में इतने मग्न हैं कि हमें पता ही नहीं कि छोड़ना और पकड़ना क्या होता है। छोड़ने और पकड़ने की सुध तो उसको हो जो सुध की अवस्था में हो। जो बेसुध है, जो बेहोशी की अवस्था में, उसको पता ही नहीं कि छोड़ना क्या है, पकड़ना क्या है। अभी तो हम न छोड़ पा रहे न पकड़ पा रहे हैं, जो हो रहा है बस हम राज्य को सिर्फ दोष दे पा रहे हैं।
कि राज्य माया ने हमें पकड़ रखा है, या फिर राज्य की हमारे ऊपर मेहर नहीं हो रही। या तो हम माया को दोष दे रहे हैं या हम राज्य को दोष दे रहे हैं। जबकि जागृत ब्रह्म सृष्टि की ये पहचान है कि राज्य को वो पांव पल के लिए भी नहीं छोड़ती, और जब राज्य को पकड़ लिया तो क्या होगा? राज्य को जैसे ही पकड़ा माया वैसे ही छूट गई। क्या कहते हैं वाणी में कि सत सूरज सब देखहि जब प्रगट भयो प्रभात। जैसे ही सत्य के सूर्य को प्रकट कर लिया, सत्य के सूर्य को देख लिया, वैसे ही असत्य का अंधकार चला जाता है। राज्य को पकड़ लिया, माया अपने आप समाप्त हो गई, क्योंकि वाणी कह रही है अर्श लो या दुनिया दो पाए ना एक ठोर, दोनों एक साथ नहीं लिया जा सकता है। तो जब हमने राज्य को पकड़ लिया, राज्य को अगर हम एक पल के लिए भी नहीं छोड़ेंगे तो माया हम पर एक पल के लिए भी हावी नहीं हो सकती। अब यहाँ सब लाइट जली हुई है, प्रकाश का स्रोत अगर हमने रखा हुआ है तो अंधकार का प्रभाव हम पर नहीं पड़ सकता, क्योंकि अंधकार क्या है? फिजिक्स जब पढ़ते हैं तो एक पाठ पढ़ाया जाता है, लगभग सबसे प्रारंभिक पाठ में से एक है, उन्हें प्रश्न पूछा जाता है कि अंधकार क्या है, what is darkness? तो उत्तर क्या होता है? प्रकाश का ना होना ही अंधकार है। प्रकाश का स्वयं का कोई स्रोत होता है, अंधकार का नहीं होता है। आप क्या कहेंगे कि इसकी वजह से अंधकार है? नहीं, अंधकार तो कुछ है ही नहीं, प्रकाश का ना होना ही अंधकार है। प्रकाश का स्रोत है, चाहे वो बल्ब हो, चाहे दिया हो, चाहे सूर्य हो, चाहे सूर्य के प्रकाश को प्रतिबिंबित कराने वाली चंद्रमा हो, ये सब प्रकाश के स्रोत हैं। लेकिन अंधकार का कोई स्रोत तो नहीं होता है। वैसे ही माया कुछ भी नहीं है। माया क्या है? कुछ नहीं है। राज्य के तरफ से विमुख हो जाना ही माया है, इसके अलावा और कुछ नहीं। तो अगर हमने राज्य रूपी प्रकाश के साथ अपने संबंध को जोड़ा और उस संबंध को एक पल के लिए भी अगर नहीं छोड़ते हैं तो माया तो कुछ है ही नहीं फिर ऐसी अवस्था में। लेकिन राज्य से हमने जैसे ही मुख मोड़ा तो क्या हो गया, हम दूसरी तरफ मुड़ गए, जो दूसरी दिशा है उसी को हम माया समझ लें। तो अगर हम राज्य को पकड़ लेते हैं तो अवस्था क्या होगी? इंद्रावती जी कहती हैं अब छल बल मोहे कहा करे। राज्य के साथ संबंध स्थापित होने के बाद छल का बल, माया की शक्ति हमारा भला क्या बिगाड़ सकती है? क्योंकि राज्य को पकड़ लेने के बाद कहते हैं मोह आद थे दियो उड़ाए।
मान लीजिए यहाँ पर लाइट बंद है, अभी लाइट बंद हो जाने के बाद में कोई ये सोच सकता है, कोई छोटा बच्चा होगा, बिल्कुल अज्ञानी बालक होगा, तो वो क्या सोचता है? मैं भी बचपन में ऐसा ही सोचता था, हो सकता है सभी बालक बाल्यकाल में यही सोचते होंगे कि दरवाजे से अंधकार आ रहा है, खिड़की से अंधकार आ रहा है। ऐसे ही हमारी अवस्था है। यहाँ पर लाइट अगर जली हुई है तो अंधकार नहीं है, लेकिन अगर लाइट बंद है तो हमें ऐसा लगता है कि इधर से अंधकार की शुरुआत हुई है, जबकि शुरुआत नहीं कहीं से है। हर जगह पर अंधकार है तब तक जब तक कि प्रकाश का स्रोत उपलब्ध ना हो, लेकिन प्रकाश का स्रोत उपलब्ध होते ही अंधकार जड़ से समाप्त हो जा रही है। इसी को कह रहे हैं अब छल बल मोहे कहा करे, मोह आदथे दियोड़ा। आदथे मतलब शुरुआत से, मूल से ही अंधकार का विनाश हो जाता है। इसके लिए आवश्यकता किसकी है? हमें राज्य को पकड़ने की आवश्यकता है। राज्य को पकड़ा, माया अपने आप अवस्था कैसी हो जाएगी? वाणी में इंद्रावती जी कहती हैं, माया गई पोताने घेर। राज्य को पकड़ा तो माया अपने घर चली जाएगी। तो इसीलिए आवश्यकता है राज्य के साथ अपना संबंध स्थापित करने की। उनसे संबंध जुड़ा तो जैसे राजा के साथ संबंध होने के बाद संपूर्ण अधिकार रानी के पास आ जाता है, वह हर काम करवा सकती है। वैसे ही अगर राज्य से हमने अपने संबंध को स्थापित किया, माया से हमारा संबंध वैसे ही टूट जाएगा। हमें माया को छोड़ने के लिए प्रयास करने की ज़रूरत नहीं है। कमरे में अंधकार है, आपको क्या करना है? सिर्फ तार को पावर के साथ में अथवा प्लग के साथ में जोड़ना है, बल्ब के तार को। उसके बाद आपको प्रकाश फैलाने के लिए धक्का मारना नहीं पड़ता कि चल इधर प्रकाश चला जाए, इधर चला जाए, ऐसे धक्का मारने की आवश्यकता नहीं पड़ती। आवश्यकता सिर्फ इतनी है कि विद्युत के स्रोत के साथ में आप तार को जोड़ें। वैसे ही आप अपने हृदय के तार को राज्य के साथ जोड़ते हैं तो हृदय में जो अज्ञानता का अंधकार है, मायावी विकारों का अंधकार है, वह स्वतः ही चला जाएगा। इसीलिए आवश्यकता है राज्य के साथ अपने संबंध को जोड़ें। उसके लिए आवश्यकता है उस संबंध की पहचान करें। पहचान के लिए आवश्यकता है ज्ञान की, ज्ञान के लिए आवश्यकता है वाणी का मंथन करने की। तो आगे आने वाले दिनों में जब भी चर्चा होगी, और ये चर्चा ऐसी तो नहीं कि सिर्फ सात दिनों के वार्षिक उत्सव में हो, Shri-Prannath-Gyanpeeth सभी सुंदर साथ को घरों बैठे इंटरनेट के माध्यम से चर्चा वाणी ज्ञान पहुंचाने के लिए आबद्ध है। और जब से इस चैनल की स्थापना की गई है तब से निरंतर रूप से, कभी एक दो दिन का गैप हो जाता है वो टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण, अन्यथा निरंतर रूप से ब्रह्मवाणी की चर्चा, बित्तक की चर्चा आ रही है। तो आगे आने वाले दिनों में भी हम यही चर्चा सुनते रहेंगे। वैसे वर्षों से सुनते आ रहे हैं, फर्क नहीं पड़ता वो अलग बात है, लेकिन चर्चा हमेशा होती रहेगी। हम भिन्न भिन्न प्रकरणों के माध्यम से घुमा फिरा करके बात वहीं पर आती है। आप चाहे श्रृंगार की चर्चा सुन ले, चाहे मारिफत की चर्चा सुन ले, चाहे रास की चर्चा सुन ले, हर चौपाई का सार यही निकलता है कि जागनी। जागनी कैसे होगी, हमारी अंतरात्मा की जागृति कैसे होगी, हम राज्य की पहचान करेंगे तब जागृति होगी। पहचान कैसे होगी? ज्ञान से होगी। ज्ञान कैसे आएगा? वाणी के मंथन से। तो सार वही है, चाहे कहीं से भी घुमाए। तो हम आगे आने वाले दिनों में भिन्न भिन्न ग्रंथों के माध्यम से, प्रकरणों के, चौपाइयों की चर्चा के माध्यम से प्रयास करेंगे कि हमारी आत्म जागृति हो। ज्ञान दृष्टि से तो सबकी हो चुकी है, आचरण की रहने की दृष्टि से, ध्यान दृष्टि से, आत्म दृष्टि से भी हमारी जागृति हो। उसके लिए हमें उसी दिशा में ध्यान देने की आवश्यकता है। जैसा कि हमने स्वामी जी के मुखारविंद से सुना कि वाणी मंथन तो हम करते ही हैं, चर्चा सुनते ही आ रहे हैं, उसको हमारे रेगुलर लाइफ में, दैनिक जीवन में इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है, उसको लागू करने की ज़रूरत है। तो हमें अब सिर्फ इतनी आवश्यकता है कि हम वाणी मंथन करें नियमित रूप से, हम चितवनी करें नियमित रूप से, सेवा करें नियमित रूप से, और वाणी की चर्चा को नियमित रूप से सुने। तो क्या होगा, संबंध की हमें पहचान ज्ञान दृष्टि से हो चुकी है, वह फिर स्वरूप की दृष्टि से भी हो जाएगी। अभी तो हम सिर्फ मुख से सुन रहे हैं कि राज्य हमें इतना प्रेम करते हैं, राज्य हमारे लिए ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, हम सिर्फ चौपाई सुनते हैं कि रूहों मेरे तुम्हारा आशिक, लेकिन राज्य की जो आशिकी है, वाणी कहते हैं ना, धनीना जेम धनवट लीधी भली पेरे सार। तो राज्य की धनी की जो धनवट है, आशिक की जो आशिकी है, प्रेमी का जो प्रेम है, उसको हम तभी अनुभव कर पाएंगे जब हम इसको अपने जीवन में लागू करेंगे। अब समय पूरा होता है, आगे हम श्री रंजीत जी के मुख से वाणी का गायन सुनेंगे। अब समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए। सनमंध मूल को मैं तो पाँव पल छोड़ियो न जाए, अब छल बल मोहे कहा करे, मोह आद थे दियो उड़ाए, मोह आद थे दियो उड़ाए। प्रणाम जी। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे।